नमस्कार दोस्तों, welcome to AshRav Thrillers। मैं हूं Gaurav Prajapati. आज हम बात करने वाले हैं एक काफ़ी स्ट्रेंज और वियर्ड स्टोरी के बारे में। दोस्तों, क्या हो अगर आप कहीं घूमने जाएं और आपको वहाँ पे कंकाल दिखने लगे। आप कहीं घूमने गए हैं ब्यूटीफुल जगह पे, पहाड़ों के बीच में, झील के किनारे, और अचानक से झील में से आपको कंकाल दिखने लगे तो आपको कैसा लगेगा या कैसा महसूस होगा? जी हाँ दोस्तों, आज की स्टोरी ऐसी ही है, एक अनोखी और स्ट्रेंज कहानी। ये कहानी है roopkund झील की, जिसको मिस्टीरियस झील और कंकालों की झील भी कहा जाता है, जो एक काफ़ी ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र पे बर्फीली झील है जो उत्तराखंड स्टेट में पाई जाती है। ये जो झील है वो हिमालय के बीच में 16,470 फीट ज़मीन के ऊपर है, मतलब पहाड़ के ऊपर है। ये एक बहुत ही पॉपुलर ट्रैकिंग डेस्टिनेशन भी है, पर यहाँ पे कंकाल पाए जाते हैं झील के अंदर। तो चलिए हम देखते हैं कि ये कंकाल जो हैं वो क्यों पाए जाते हैं, इसकी जो थियरीज़ हैं वो क्या हैं, कैसी हैं और इसके पीछे जो भी कारण है वो सब हम देख लेते हैं। यहाँ पे स्केलेटन सबसे पहली बार 1942 में पाए गए थे, जब इंडिया जो हमारा देश था वो आज़ाद नहीं हुआ था। तो सबसे पहले ब्रिटिश ब्रिटिश अथॉरिटीज़ को जो उस समय पे भारत पे राज करती थी, उनको ऐसा लगा कि ये Japanese Army जो यहाँ पे आ रही थी, इन्वेजन कर रही थी इंडिया में, वो लोग सारे मारे गए हैं, तो उनके स्केलेटन्स हैं। पर ये जो स्केलेटन्स थे, जो कंकाल थे, वो काफ़ी पुराने थे, तो जापानीज़ इन्वेजन जो थियरी है वो गलत है। ये जो कंकाल पाए गए थे उनको रेडियो कार्बन डेटिंग के द्वारा पता लगाया गया कि ये नौवीं सेंचुरी, नाइन्थ सेंचुरी के जो कंकाल हैं। कंकालों के साथ लकड़ी की बनी हुई चीज़ें, लोहे का बना हुआ स्पेयर हेड मतलब भाला, और लेदर स्लीपर्स भी पाए गए इनके आसपास। और नेशनल जियोग्राफिक ने जब 30 स्केलेटनों की स्टडी की 2003 में, तो उनको कुछ स्केलेटन्स कंकालों के साथ मांस भी जुड़ा हुआ मिला। यहाँ पे उत्तराखंड में जो भी लोकल गीत या जो यहाँ पे जो लोकल एक धारणा है, थियरी है, वो ऐसी है कि जो कन्नौज के राजा थे, राजा जसधावल, और उनकी जो प्रेग्नेंट वाइफ थी रानी बलाम्पा, और उनके जो सारे सर्वेंट्स थे और जो डांस ट्रूप एक था, वो यहाँ से नंदा देवी की तरफ जा रहा था इस roopkund झील के पास से होते हुए। तो उस टाइम पे एक एक तूफ़ान आया, बर्फ़ बर्फ़ का तूफ़ान आया बहुत बड़ा, जिसकी वजह से जो सारे जो लोग थे, मतलब जो काफिला था राजा का, वो सारा का सारा वहाँ पे मारा गया और उन्हीं के कंकाल हैं, ऐसा कहा जाता है। ये दूसरी थियरी है। एक और थियरी के हिसाब से यहाँ पे 300 के आसपास कंकाल पाए गए हैं, जो थोड़े बहुत यहाँ पे देहरादून के इंडियन म्यूज़ियम में रखे हुए हैं। तो उनका कहना ऐसा है कि जो इनके जो सिर पे एक चोट के निशान है, मतलब ऑलमोस्ट जो सारे कंकाल हैं उनके सिर पे चोट के निशान हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि एक अचानक से जो बर्फीला तूफान आया था उसकी वजह से ये सारे लोग मारे गए, जो भी थे, मतलब जो यहाँ से गुजर रहे थे या जो यहाँ पे रहते थे या जो यहाँ पे आए थे, वॉटेवर जो भी है, तो वो सारे एक तूफ़ान में फंस गए और यहाँ पे मारे गए। तो वही झील के अंदर दब गए हैं और उन्हीं के कंकाल हमको आज दिखाई देते हैं। जब यहाँ पे बाद में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने Carbon Dating किया तो उनको पता चला कि ये जो यहाँ पे जो हैं स्केलेटन्स कंकाल वो 850वें साल से हैं, मतलब ये अभी के नहीं हैं। तो इन सारी थियरीज और इन सारी फाइंडिंग से ये पता चलता है कि ये जो सारे कंकाल हैं वो एक ही समय के नहीं हैं या एक ही इंसान के या एक ही ट्रूप के नहीं हैं। ये अलग-अलग टाइम पे जो वहाँ पे हेल स्टॉर्म आया या जो बर्फीला तूफान आया उसमें जो सारे लोग मारे गए हैं उनकी ये कंकाल हैं। तो यहाँ पे हम पर ये बहुत ही मिस्टीरियस कहानी है, मिस्टीरियस स्टोरी है, तो इसके बारे में कुछ पुख्ता जानकारी अभी तक पूरी है नहीं, पर इसलिए यहाँ पे जब आप घूमने जाएँ तो ध्यान रखें कि कहीं आपको कंकाल ना दिखाई दे जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। जय हिंद।